हमने कहा था कि जो तीन काले कानून हैं इनको वापिस लेना पड़ेगा इसलिए कहा था क्योंकि हमें मालुम था कि तीन चार बड़े जो पुझी पती हैं उनकी शक्ती हिंदुस्तान के किसानों के सामने खड़ी नहीं हो सकती और वो ही हुआ जो तीन काले कानून थे उनको अंत में रद करना पड़ा यह किसानों की मजदूनों की सफलता है एक प्रकार से देश की सफलता है मगर जिस प्रकार से यह कानून रद किये गए बिना कोई डिसकॉशन पार्लिमंट में इसके बारे में चर्चा नहीं होने दी यह दिखाता है कि सरकार डिसकॉशन से डरती है और दिखाता है कि सरकार जानती है कि उन्होंने गलत काम किया और सरकार डरती है डिसकॉशन जो हमारे किसान भाई शहीद हुए उनके बारे में है वो जो 700 किसान जुन्होंने अपनी जान दी उनके बारे में डिसकॉशन होना था डिसकॉशन ये भी होना था कि ये जो किसानों के खिलाफ कानून बनाए गए इसके पीछे किसकी शक्ती की कौन सी शक्ती थी ये क्यूं किये जा रहे थे क्यूं बनाए गए डिसकॉशन मस्पी पर भी होना था और जो किसानों की समस्या है उस पर होना था लखिंपूर खेरी और इनके जो होम मिनिस्टर हैं उन पर डिसकॉशन होना था वो तो सरकार ने होने नहीं दिया मगर सरकार के द्माग में थोड़ा सा कंफूजन है वो सोचती है कि जो गरीब लोग हैं किसान लोग हैं मजदूर लोग हैं अजयिम अबोलो इसस्टालीश अबोलो, we had mentioned earlier that the farm laws would have to be withdrawn and we had said it because we understood that the might of three or four large crony capitalists cannot stand against the might of the Indian farmer औरुमियन लबरह, and that has come true. What is unfortunate is how the bills have been repealed? Without any discussion, without any conversation. We wanted to have a conversation about the forces behind these bills, because these bills do not just reflect the view of the Prime Minister, these bills reflect the power behind the Prime Minister, the power of people and forces behind the prime minister, and that is what we wanted to discuss, who actually is behind these 3 bills, what are the forces that are behind these 3 bills. We wanted to discuss MSP, we wanted to discuss Lakheempur Kheri, we wanted to discuss the 700 farmers who died in this agitation, and unfortunately that discussion has not been allowed. This is a reflection of the fact, that the government is terrified of having this discussion, the government wants to hide, the government does not have the guts to stand up for its actions and this is quite unfortunate. आप लोग इस तुरे आंदोलन में दो तीन मांग पहले भी थी आपकी, पहले जैसे कि MSP की गारंटी मिले, दूसरी की जो ग्रिह राज मंत्री हैं, जर मिश्रा टेनी उनका इस्कीफा हो, क्या इस कानून को वापस लेने से अब आपकी ये मांग खतम होगे ये इस पर अभी आपका प्रदोस्तन दर्मा ये तो ये तो देखिए, ये ये जो तीन कानून थे, ये किसानों पर आकरमन था, मजदूरों पर आकरमन था, मगर किसानों और मजदूरों की जो डिफिकल्टीस हैं, मुश्किले हैं, वो MSP, कर्जा माफी, वो लंबी लाइन, लंबी लिस्त है और वो अभी तक मतलब उनके मांगे हैं और उनका हम समर्खन करते हैं तो इसका क्या मतलब है? बंदी कर लो आपने कहा कि प्रधान मंत्री ने माफी मांगी इसका मतलब प्रधान मंत्री ने ये एकसेप्ट किया कि उनकी गलती के कारण से 700 लोग मरे गए हैं उनकी गलती के कारण से ये जो पूरा अंदोलन हुआ हुआ है तो फिर अगर उन्होंने गलती एकसप्ट कर ली है तो फिर कॉंपनसेशन देना तो पड़ेगा तो प्रकार से लिया है इन्होंने सबसे पहले इसमें किसानों का अप्मान किया है उन्होंने कहा है कि खोड़े से संगठन खोड़े से किसान के संगठन एक सेक्शन एक सेक्शन पर लेता है दूप एक ग्रूप और फ़ार्मर अर्प्रोटेस्टिंग अगेंस इस लोज यह कोई गुरूप नहीं है यह इंदुस्तान के सकिसान है पहलों आपने ईंको खालिस्तान अब आप इनको ग्रूप वार्मर्स यह ग्रूप अफार्मल नहीं है यह हिंदुस्तान के सारे के सारे किसान है और यह समझते हैं कौन सी शक्तियां कि इन पर आक्रमन कर दी है कि आप लोग के लिए किसानों के लिए किसान संगठन के देशन अभी बॉटर के बैठे हुए है लुटर के लिए किसान संगठन के लिए उनके साथ सो लोग शहीद हुए है उनको आपने मतलब एक साल यह वाप बैठा रखा है उनको घर नहीं जाने दिया आपने आपने कहा कि गल्ती मेरी है तो फिर आप कंपंसेशन दो ना और जो इनकी मांगे हैं उनको पूरा करो MSP पूरी उनको दो अपने पूछ लिया अब बाकी लोग बैठें यहां पर आप अपने पूछ लिया अब बाकी लोग बैठें यहां पर अपने लीजिगाद्टार आप yourself I don't think you mean this is not an isolated event. This is the thing to understand. Just now one of our journalist was asking me the question why parliament should exist? Right? He does not even understand the question he is asking because this entire instrument is captured by the same forces that are pushing the farm bill, it is the same forces that carried out demonetization, it is the same forces that put a flawed GST, it is the same forces that didn't give any money to the poor people during covid. So the question is not whether the government is going to try to pass these farm laws again, the question is that the government is captured by a group, by an interest that is against the poor people of this country, they will do whatever can be done to damage the future of the poor people of the country. The decision was taken by the government because the government could not face the power, the strength of the Indian people represented in this case by the farmers and the laborers. Of course, the idea that UP elections are near, that must have played something in their mind. Last question. So if they were fully in support of the farmers, what were they doing for the last one year? Why did it take 700 dead Kishans for them to repeal these laws? Why is the prime minister apologizing for what? If they have done nothing against the farmers, why is he apologizing? And on whose behalf is he apologizing? So the intention, the intention is bad and as I mentioned just now, it is not, I mean the prime minister is an instrument of these forces. The prime minister is the tool of these forces. These forces sit behind the prime minister. These forces capture the media and they pass laws like the farm laws, they do demonetization manipulation and they're inimical to the future of this country. s a country. Thank you very much. झाल जोगज झाल